नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, निष्ठा मॉड्यूल 17 कोविड 19 परिदृश्य में विद्यालयी शिक्षा में चुनौतियों का समाधान आपका दीक्षा पोर्टल पे अपलोड हो चुका है और आप इसका प्रशिक्षण 1 जनवरी 2021 से 15 जनवरी 2021 के मध्य कर सकते हैं। उम्मीद है आप सभी लोगों को प्रशिक्षण का लिंक मिल गया होगा। अगर आपको प्रशिक्षण का लिंक नहीं मिला तो उत्तर प्रदेश के शिक्षक साथियों के लिए व मध्य प्रदेश के शिक्षक साथियों के लिए प्रशिक्षण का लिंक मैंने वीडियो के description बॉक्स में डाल दिया है। उस लिंक पर क्लिक करके आप अपना प्रशिक्षण स्टार्ट कर सकते हैं। अन्य प्रदेश के शिक्षक साथियों के लिए मैंने एक वीडियो बनाई है, उस वीडियो की मदद से आप अपने प्रशिक्षण का लिंक ढूंढ सकते हैं, अर्थात अपने प्रशिक्षण को ढूंढकर आप आसानी से अपना प्रशिक्षण स्टार्ट कर सकते हैं। उस वीडियो का लिंक भी मैंने वीडियो के description बॉक्स में दे दिया है, उस पर क्लिक करके आप अपना प्रशिक्षण स्टार्ट कर सकते हैं। साथियों, हमारा मॉड्यूल नंबर 17 कोविड 19 परिदृश्य में विद्यालयी शिक्षा में चुनौतियां का समाधान है। आज की इस वीडियो में हम इस मॉड्यूल नंबर 17 की गतिविधि नंबर 3 प्रदर्शन में अपनी प्रतिक्रिया कैसे दें करेंगे, इसमें आपको अपनी प्रतिक्रिया देनी है। जैसे ही आप इसको स्टार्ट करेंगे तो आपके सामने गतिविधि नंबर 3 आएगी, प्रदर्शन। अपने भावनात्मक अनुभवों को प्रदर्शित करें जो लॉकडाउन की अवधि के दौरान हुए थे। आपने उन भावनाओं को सामना कैसे किया? चिंतन के लिए कुछ समय लें और कमेंट बॉक्स में अपनी टिप्पणी दर्ज करें। तो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले गतिविधि पृष्ठ पर पहुंचना है। उसके बाद गतिविधि पृष्ठ पर पहुंचने के बाद आपको अपने विचार लिखने हैं और उसके बाद उनको पब्लिश करना है। तो गतिविधि पृष्ठ पर पहुंचने के लिए आपके पास तीन ऑप्शन हैं। पहला विकल्प है आप किसी भी ब्राउज़र में यूआरएल को टाइप कर दें। दूसरा ऑप्शन आपके सामने है कि यदि आप कंप्यूटर या लैपटॉप का उपयोग कर रहे हैं तो पीडीएफ को दीक्षा से डाउनलोड कर लें और ब्राउज़र में यूआरएल को कॉपी कर लें। और तीसरा ऑप्शन आपका होता है ई पाठशाला क्यूआर कोड स्कैनर का उपयोग करके क्यूआर कोड को स्कैन करें। मैं इनमें सबसे पहला विकल्प जो है वो सबसे आसान मानता हूं। इसमें आपको करना क्या है, आपको ये लिंक किसी भी ब्राउज़र में टाइप करना है। उत्तर प्रदेश के शिक्षक साथियों के लिए, मध्य प्रदेश के शिक्षक साथियों के लिए, बिहार के साथियों के लिए और झारखंड के शिक्षक साथियों की सुविधा के लिए मैंने लिंक इस वीडियो के description बॉक्स में टाइप कर दिए हैं। आपको केवल description बॉक्स पे जाना है और अपने प्रदेश के लिंक पे क्लिक करना है। जैसे ही आप अपने प्रदेश के लिंक पे क्लिक करेंगे तो ये आपको गतिविधि पृष्ठ पर पहुंचा देगा। अन्य शिक्षक साथी क्या करेंगे, अन्य शिक्षक साथी जो आपको यूआरएल दिया हुआ है इसको एज इट इज अपनी कॉपी में लिख लेंगे और उसके बाद आपको अपने व्हाट्सएप में, आप इसको आसानी से, क्योंकि आप व्हाट्सएप ज़्यादा यूज़ करते हैं तो इसको व्हाट्सएप में टाइप कर देंगे। किस तरह से टाइप करेंगे मैं आपको बताता हूं। आप अपना व्हाट्सएप ओपन करेंगे और व्हाट्सएप ओपन करने के बाद जहां पर लिखा हुआ है टाइप ए मैसेज, यहां पर यूआरएल को टाइप करेंगे और टाइप करने के बाद अपने घर के किसी भी फ़ोन में, किसी के भी मैसेज बॉक्स में लिख देंगे अपने घर के और इसको भेज देंगे। तो अगर आपने सही टाइप किया है तो ये आपका नीले नीला हो जाएगा, बिल्कुल ब्लू कलर का हो जाएगा। और अगर आपने गलत टाइप किया है तो ये आपका इस कलर का नहीं होगा, ब्लैक रहेगा। तो आपको ध्यान से टाइप करना है। अब देखते हैं टाइप करने के बाद देखिए मैंने लिंक दिए हुए हैं। उत्तर प्रदेश के शिक्षक साथी निष्ठा मॉड्यूल 17 की गतिविधि 3 पर प्रदर्शन पर अपनी प्रतिक्रिया देने के लिए इस लिंक पे क्लिक करेंगे। दो लिंक दिए गए उत्तर प्रदेश के लिए, इसके साथ साथ मध्य प्रदेश के लिए भी लिंक दिए गए हैं और उसके बाद मैंने बिहार का लिंक भी दे दिया है और झारखंड का लिंक भी मैंने दे दिया है। आपको अपने प्रदेश के लिंक पे क्लिक करना है। तो कैसे करेंगे मैं आपको दिखाता हूं। जिस तरह से आप टाइप करके हो जाएगा तो उसके बाद आप इस पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपसे ये ऑप्शन पूछेगा कि आपको कौन से ब्राउज़र में इस लिंक को खोलना है। अगर आपके मोबाइल में एक से ज़्यादा ब्राउज़र है तब आपसे ऑप्शन पूछता है, और अगर आपके पास एक ही ब्राउज़र है तो आपसे नहीं पूछता। मेरे मोबाइल में दो ब्राउज़र हैं तो ये मुझसे पूछ रहा है कि इस ब्राउज़र में खोलना है या क्रोम में खोलना है। तो मैं इसे ब्राउज़र पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही हम ब्राउज़र पे क्लिक करते हैं तो हम गतिविधि पृष्ठ पर पहुंच जाते हैं। देखिए ये हमारी गतिविधि गतिविधि 17, module 17 गतिविधि नंबर 3 प्रदर्शन। अपने भावनात्मक अनुभवों को प्रदर्शित करें जो लॉकडाउन की अवधि के दौरान हुए थे। आपने उन भावनाओं का सामना कैसे किया? चिंतन के लिए कुछ समय लें और कमेंट बॉक्स में अपनी टिप्पणी दर्ज करें। तो मैं यहाँ पर अपनी टिप्पणी दर्ज कर देता हूँ किस तरह से, जहाँ पर भी आपको रिप्लाई मिलेगा। मान लीजिए ये रिप्लाई मुझे मिल गया है तो मैं यहाँ पर अपना रिप्लाई एंटर करता हूँ। यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ अपना रिप्लाई। ये मैंने अपना रिप्लाई इसमें टाइप कर दिया। देखिए थोड़ा बड़ा टाइप किया है मैंने। फरवरी मार्च महीने में भारत में भी कोविड नाइन्टीन नामक संक्रामक बीमारी ने अपने पैर फैला दिए थे। सरकार ने एहतियात के तौर पर 22 जनवरी से पूरे पूरी तरह लाभ नाम का कर दिया। यह लॉकडाउन, ये लॉकडाउन घोषित कर दिया। यह सरकार समय माध्यमिक विद्यालयों के लिए परीक्षा का समय था, परंतु सारी परीक्षाएं रद्द कर दी गई, विद्यालय बंद हो गया। तो मैंने इसमें अपनी पूरी प्रतिक्रिया इसमें लिख दी है जितनी भी मुझे लिखनी थी। और लिखने के बाद हम क्या करेंगे, पब्लिश के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो पब्लिश के ऑप्शन पे मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं पब्लिश के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो मेरी प्रतिक्रिया पब्लिश हो जाएगी। तो आपको भी इस तरह से ही प्रतिक्रिया को पब्लिश करना है। आप लिखना चाहे लिख सकते हैं, वरना मेरी प्रतिक्रिया को भी आप कॉपी कर सकते हैं। इसको कॉपी करके आप आसानी से कर सकते हैं। अगर आप पे कॉपी नहीं करना आता तो आप इसमें लिख दीजिए। कॉपी करने का मैं आपको तरीका बताता हूँ। मान लीजिए आपको कोई प्रतिक्रिया मिलती है तो आप इसको ऐसे टच करेंगे और सारे को जितना आपको कॉपी करना है उतना आप इसे सेलेक्ट कर लेंगे। मान लीजिए आपको इतना करना है तो आपने इसे, और उसके बाद क्या है, इतना आपने सेलेक्ट कर लिया और कॉपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और कॉपी के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद ये आपका कॉपी हो जाएगा। इस तरह से आपने कॉपी के ऑप्शन पे क्लिक किया, ये आपका कॉपी हो गया। अब इसको आपको केवल जहां पर रिप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहां पर और enter your reply, enter reply पे यहां पर आप इसको ऐसे दबाएंगे तो पेस्ट का ऑप्शन आ जाएगा। तो आप यहाँ पे जैसे ही पेस्ट करेंगे तो जो आपने कॉपी किया है वो सारा आपका आ जाएगा। देखो मैं आपको करके दिखाता हूँ, इस तरह से आपका ये आ गया। इतना आपने इतना कॉपी किया तो इतना आ गया। उसके बाद आप इसे पब्लिश कर देंगे और अगर आप इसे डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपनी प्रतिक्रिया दे सकते हैं। तो साथियों, आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो पे कमेंट्स कीजिए। साथियों, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके साथ-साथ बेल के आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। उम्मीद करता हूं मैं आपके लिए इसी तरह की वीडियो बनाता रहूंगा। धन्यवाद।